ईदगाह रेलवे स्टेशन के नज़दीक रेलवे ओवरब्रिज बनाने जा रही है। ओवरब्रिज के लिए रेलवे मकानों को तोड़ना चाहती है। रेलवे के द्वारा एक नोटिस दिया जा चुका है, फिर से रेलवे नोटिस देने जा रही है। रेलवे कब्जेदारों के कागजों की जाँच भी करेगी।
रेलवे के द्वारा ईदगाह रेलवे लाइन पर ओवरब्रिज बनाया जाएगा। ओवरब्रिज बनाने के लिए रेलवे मकानों को तोड़ना चाहती है। रेलवे कहती है कि जमीन पर कब्जा कर मकान बनाए गए हैं। मकानों को हटाने के लिए रेलवे ने नोटिस भी दिया था, जिसके बाद लोगों में खलबली मच गई। मकानों को बचाने के लिए आंदोलन भी शुरू कर दिया गया है। रेलवे एक और नोटिस जारी करने जा रही है। रेलवे का कहना है कि बिना कब्जे हटाए ओवरब्रिज नहीं बन सकता। कब्जा करने वालों के कार्यों को भी चेक किया जाएगा। आखिर वास्तविक स्थिति क्या है?
ये ईदगाह में जो आरओबी का प्लान है, उसमें रेलवे की लैंड पे जो इंक्रोचमेंट्स हैं, इसमें ऐसे 40 घरों को नोटिस दिया गया था, जो नोटिस ज़मीन को खाली करने के लिए 18 अप्रैल तक का था। अब क्योंकि वहाँ पे अभी तक ज़मीन खाली नहीं हुई है तो नियम अनुसार उनको पब्लिक प्रीमिसेस एविक्शन एक्ट में फर्दर नोटिस दिया जा रहा है और नोटिस देने के बाद पार्टीज़ को जो उनका पक्ष है वो रखने के लिए हियरिंग्स के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद रेलवे प्रशासन द्वारा डिसाइड किया जाएगा कि इस केस में आगे क्या करना है।
अगर वो सही पाए जाते हैं तो ऐसी स्थिति में रेलवे क्या करेगा?
आ, उनके हियरिंग्स के बाद और डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के बाद जैसा भी फैक्ट्स के बेसिस पे डिसीजन लिया जाएगा और अगर वो इंक्रोचमेंट ही पाया जाता है तो फिर उसका वहाँ से एविक्शन करवाया जाएगा।
रेलवे ओवरब्रिज बनाना चाहती है, जिसके चलते मकानों को तोड़ने के लिए नोटिस जारी किए गए हैं। रेलवे के नोटिस से लोगों की नींद उड़ गई है, राजनीति भी गर्मा गई है। सी न्यूज के लिए राकेश कनौजिया की रिपोर्ट।